हेलो एस्पिरेंट, देखिए आज से हमारा यह प्रयास रहेगा कि शिक्षा जगत यानी कि शिक्षकों से संबंधित जो भी न्यूज़ रहेगी और आयोग, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से संबंधित जो भी न्यूज़ रहेगी उसको साथ में एक साथ दिखाया जाए। ठीक है, तो शुरू करते हैं। देखिए, चिकित्सा अधिकारी परीक्षा का कोर्स जारी हो चुका है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने चिकित्सा अधिकारी आयुर्वेद के 611 पदों पर सीधी भर्ती के लिए 8 जनवरी 2023 को प्रस्तावित स्क्रीनिंग परीक्षा का पाठ्यक्रम अपनी वेबसाइट पर जारी कर दिया है। और सचिव आलोक कुमार के अनुसार स्क्रीनिंग परीक्षा में वस्तुनिष्ठ प्रकार के कुल 150 प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आयुर्वेद यानी कि चिकित्सा अधिकारी आयुर्वेद के लिए आ, इन्होंने जो है कि पाठ्यक्रम जारी कर दिया। पंद्रह तक जारी करेंगे रिक्त पदों की सूचना। ठीक है, सहायता प्राप्त माध्यमिक स्कूलों में प्रशिक्षित स्नातक, ठीक है, 2016 प्रशिक्षित स्नातक में चयनित अभ्यर्थियों के कार्यभार ग्रहण न करने के कारण रिक्त पदों की सूचना 15 अक्टूबर तक वेबसाइट पर अपलोड कर दी जाएगी। ठीक है, और हाईकोर्ट ने 29 सितंबर को प्रतीक्षा सूची के अभ्यर्थियों को रिक्त पदों के सापेक्ष नियुक्ति देने के आदेश दिए हैं। अब जो वेटिंग लिस्ट में है उनकी जो है कि नियुक्ति होगी अब। ठीक है, और प्रभारी अपर शिक्षा निदेशक माध्यमिक रामचेत की ओर से जारी विज्ञप्ति के अनुसार 3 अक्टूबर को सभी मंडलीय संयुक्त शिक्षा निदेशकों को रिक्त पदों की सूचना 7 अक्टूबर तक उपलब्ध कराने के निर्देश दिए हैं। ठीक है, एडेड विद्यालयों में लिपिकों के 280 पदों पर होगी भर्ती। ये जैसा कि कल हमने बताया भी था, प्रदेश के अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में लिपिक के 280 पदों पर भर्ती होगी। और जिलों से मिले प्रस्तावों को माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने हरी झंडी दे दी है। अब जिलों में विद्यालय स्तर पर भर्ती प्रक्रिया 16 जनवरी 2023 तक पूरी की जाएगी। माध्यमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर सरिता त्रिवेदी ने तिवारी ने बताया कि डीआईओएस की अनुमति से संस्था स्तर पर प्रबंधक द्वारा भर्ती प्रक्रिया पूरी कराए कराई जाएगी। ठीक है, इसके लिए विद्यालय व आरक्षणवार पदों का अलग अलग विज्ञापन जारी करके आवेदन के लिए कम से कम 21 दिन का समय दिया जाएगा। आवेदन पत्र रजिस्टर्ड डाक से प्रबंधक को भेजने के साथ ही उसकी प्रति डीआईओएस को उनके ईमेल पर भी भेजना होगा। ठीक है, देखिए, जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर परीक्षा की उत्तर कुंजी जारी। कर्मचारी चयन आयोग की junior Hindi translator, junior translator व सीनियर हिंदी ट्रांसलेटर परीक्षा 2022 की उत्तर कुंजी वेबसाइट पर जारी कर दी गई है। अभ्यर्थी परीक्षा अनुक्रमांक और पासवर्ड डालकर उत्तर कुंजी का मिलान कर सकते हैं। यदि उन्हें किसी प्रश्न पर आपत्ति है तो 9 अक्टूबर तक सौ रुपये प्रति प्रश्न का शुल्क जमा कर अपनी आपत्ति ऑनलाइन दर्ज करा सकते हैं और निर्धारित तिथि 9 अक्टूबर सायं पाँच बजे के बाद आने वाली आपत्तियों पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। आयोग के मुताबिक अभ्यर्थी अपनी उत्तर कुंजी की एक प्रिंट कॉपी अपने पास जरूर रख लें, क्योंकि निर्धारित तिथि के बाद उत्तर कुंजी वेबसाइट पर उपलब्ध नहीं रहेगी। ठीक है, देखिए, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से शासन को भेजा गया प्रस्ताव, मानदेय पर रखे जाएंगे 2090 तदर्थ शिक्षक। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद नौकरी से बाहर किए गए सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों के 2090 तदर्थ शिक्षकों को मानदेय पर रखने की तैयारी है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से तदर्थ शिक्षकों को निश्चित मानदेय पर रखने का प्रस्ताव शासन को भेजा गया है। कॉलेज प्रबंधकों ने नियम विरुद्ध तरीके से इसकी नियुक्ति की थी। ठीक है, तो संजय सिंह के मामले में सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने तदर्थ शिक्षकों को प्रशिक्षित स्नातक यानी कि टीजीटी और प्रवक्ता पीजीटी 2021 में एक अवसर दिया था। हालांकि मात्र 40 तदर्थ शिक्षक ही उसमें सफल हो सके थे और दो दशक से अधिक समय तक नौकरी के बाद अचानक से बाहर होने पर इनके समक्ष रोजी रोटी की संकट पैदा हो गया। ऐसे में प्रदेश सरकार ने सरदार सरकार के निर्देश पर सहानुभूतिपूर्वक विचार करते हुए उनके समायोजन का प्रस्ताव माध्यमिक शिक्षा विभाग की ओर से तैयार किया गया। प्रस्ताव में उन्हें वेतन की बजाय निश्चित मानदेय पर सहमति बनी है। मानदेय पर रखने के लिए जो तीन फार्मूला सुझाया गया है उसमें सरकार पर एक अरब बीस करोड़ से लेकर दो अरब इकतालीस करोड़ रुपए तक का सालाना व्यवहार व्यवहार पड़ने पर पड़ने का अनुमान है। तो मानदेय पर रखे जाएंगे। ठीक है, अड़सठ हज़ार शिक्षकों की नियुक्ति उलझी। देखिए, उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की गड़बड़ी से हुए थे बाहर। बेसिक शिक्षा की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण की गड़बड़ी से छः हज़ार आठ सौ अभ्यर्थियों का चयन तो अलग से किया गया, लेकिन नियुक्ति करीब नौ महीने बाद भी नहीं मिल सकी है। पिछले दिनों बेसिक शिक्षा परिषद सचिव ने इस भर्ती के रिक्त पदों का ब्यौरा जुटाने के लिए बेसिक शिक्षा अधिकारियों को पत्र लिखा था और रिक्त पदों पर नियुक्तियां की जा सके, लेकिन पद रिक्त न नहीं मिले। तेरह अक्टूबर को हाई कोर्ट में सुनवाई है और आरक्षण में गड़बड़ी के कारण बाहर हुए आरक्षित वर्ग के 6800 अभ्यर्थियों की चयन सूची जो है कि जनवरी में जारी हुई थी और तब से ये अभ्यर्थी नियुक्ति पाने के लिए निदेशालय से लेकर शासन और जनप्रतिनिधियों के चक्कर लगा रहे हैं, लेकिन सिवाय आश्वासन के कुछ हाथ नहीं लग रहा। मामले में अभ्यर्थियों ने हाई कोर्ट का भी दरवाज़ा खटखटाया है। हाई कोर्ट मामले में स्पेशल बेंच बनाकर सुनवाई कर रहा है। आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थी लक्ष्मीकांत यादव ने बताया कि बेसिक शिक्षा परिषद सचिव को इस भर्ती में 6,800 पद रिक्त नहीं मिले हैं, इस कारण नियुक्ति में समस्या आ रही है। कोर्ट ने पूछा है कि जब अब अभ्यर्थियों का चयन किया गया है तो नियुक्ति कैसे देंगे। ठीक है, जब अभ्यर्थियों का चयन किया गया है तो नियुक्ति कैसे देंगे। इधर इस मामले में कई मुकदमों मुकदमे हो चुके हैं, इसलिए सरकार नियुक्ति देकर विवाद को समाप्त करने की कोशिश में है। उन्होंने कहा कि पिछली सुनवाई 28 सितंबर को हुई थी, उसके बाद बेसिक शिक्षा मंत्री से अभ्यर्थियों ने वार्ता की तो उन्होंने भरोसा दिया कि सरकार दशहरा के बाद कुछ हल निकालेगी। अब दशहरा बीत जाने के बाद अभ्यर्थियों ने नियुक्ति दिए जाने की मांग फिर उठाई है। अभ्यर्थियों ने शुक्रवार को प्रयागराज आए मुख्यमंत्री से मिलकर ज्ञापन देने की कोशिश की, लेकिन मुलाकात नहीं हो सकी। ठीक है, तो आरक्षण के कारण इनकी जो है कि भर्ती रुक गई है और इन अभ्यर्थियों की अलग से जारी हुई सूची अब नियुक्ति की प्रतीक्षा। तो ये था आपका थोड़ा सा कुछ इम्पोर्टेंट खबर या अपडेट।